Hello students, welcome to Rajoria International School. Class eighth में इंग्लिश बुक का एट्थ चैप्टर है Sorry Wrong Number. एक कहानी है, मिस्ट्री बोल सकते हैं, मिस्टीरियस स्टोरी, जिसमें एक महिला, और ये टाइम उस समय की है जब मोबाइल नहीं है, है ना, लैंडलाइन नंबर्स होते थे और लैंडलाइन नंबर्स मिलाने के लिए हम डायरेक्टली भी मिला सकते थे और ऑपरेटर के थ्रू भी हेल्प ले सकते थे। जो टेलीफोन सर्विस प्रोवाइडर कंपनी होती थी वो ऑपरेटर प्रोवाइड करती थी, जिनकी हम हेल्प ले सकते थे कॉल मिलाने के लिए, अगर हमसे नहीं कॉल लग पा रही है तो। तो इस चैप्टर में क्योंकि ऑपरेटर्स का भी जिक्र आने वाला है, टेलीफोन्स का जिक्र आने वाला है, मोबाइल्स का नहीं, ये उस समय की कहानी है। कहानी है एक बूढ़ी महिला की जो घर में अकेली है और जो Wrong Number लगने से कहीं पर गलती से कॉल कनेक्ट होने से कुछ ऐसी बात सुन लेती है जिससे वो घबरा जाती है और उसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करती है, लेकिन कुछ सॉल्व हो नहीं पाता। पढ़ते हैं Sorry Wrong Number. कैरेक्टर्स में मिसेस स्टीवेंसन है, an old lady, sergeant Duffy है, एक स्टाउट पुलिस वाला, मोटा पुलिस वाला, first man, second man, murderers हैं या थीव्स हैं, फिर first operator, second operator, third operator, fourth operator, fifth operator, ऐसे पांच ऑपरेटर हैं टेलीफोन डिपार्टमेंट में। फिर lady at the information desk, women, Western Union man, इतने सारे कैरेक्टर्स हैं इसमें। पहला सीन एक प्ले के फॉर्म में, पहला सीन ऐसा है, एक, एक अपार्टमेंट है, उसमें एक बूढ़ी महिला है, an old women, Mrs Stevenson, वो फ़ोन पर हैं, वो एक नंबर डायल करने की कोशिश कर रही हैं, बिजी का सिग्नल आ रहा है। जो मिसेस स्टीवेंसन है वो क्वेरलस है, मतलब झगड़ालू हैं, थोड़ी सेल्फ सेंटर्ड हैं, न्यूरोटिक हैं, झगड़ालू हैं, आत्मकेंद्रित हैं, सेल्फ सेंटर्ड अपने बारे में ही सोचने वाली हैं, और न्यूरोटिक थोड़ा सा सनकी है, है ना, थोड़ा सा सनकी का कह सकते हैं। Oh dear, slams down receiver, dials operator. वो स्लैम्स डाउन पटक देती हैं फ़ोन को और उसके बाद फिर किसको, ऑपरेटर को डायल करती है, मतलब ट्राई कर रही हैं, लग नहीं रहा फ़ोन तो गुस्सा कर रही हैं और वो फ़ोन पटक देती हैं। उसके बाद बोलती हैं कि अब ऑपरेटर को डायल करती हैं। First operator, your call please. Operator call लेता है और पूछता है कि हाँ बताइए।
How we can how can we help you? Mrs Stevenson बोलती हैं operator, I have been dialing Murray Hill four double zero nine eight now for the last three quarters of an hour and the line is always busy, but I don't see how it could be busy that long. Will you try it for me please? वो कहती हैं ऑपरेटर, मैं पिछले तीन क्वार्टर्स मतलब fifteen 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 that means forty five minutes, पिछले फोर्टी फाइव मिनट्स से मरे हिल पर एक नंबर है four double zero nine eight जिसको मैं डायल कर रही हूँ और लाइन जो है वो बिजी बता रहा है, लेकिन मैं ये नहीं समझ पा रही कि इतनी लंबी बिजी हो कैसे सकती है। तो क्या आप ट्राई करेंगे इसको मेरे लिए प्लीज़, आप मिला के देंगे मुझे? तो फर्स्ट ऑपरेटर जवाब देता है Murray Hill four double zero nine eight, one moment please, please hold करिए मैं देखता हूँ। मिसेज स्टीवेंसन कहती है I don't see how it could be busy all this time, it's my husband's office, he is working late tonight and I am all alone here in the house, my health is very poor and I I have been feeling so nervous all day. Mrs Stevenson कहती हैं कि मुझे ये नहीं समझ में आता है कि ये पूरे समय बिजी कैसे हो सकता है, ये मेरे हस्बैंड के ऑफिस का नंबर है, वो वहाँ पर आज देर रात तक काम कर रहे हैं और मैं घर पे एकदम अकेली हूँ, मेरी हेल्थ भी सही नहीं है और मैं पूरे दिन आज नर्वस घबराहट फील करती रही हूँ। तो फर्स्ट ऑपरेटर कहता है ringing Murray Hill four zero four double zero nine eight, वो बताता है कि घंटी जा रही है, बेल जा रही है, लीजिए आपकी कॉल। फ़ोन बज, फ़ोन में रिंग बजती है, इट रिंग्स थ्री टाइम्स, इस पर तीन बार रिंग बजती है। Receiver is picked up at the other end, दूसरे एंड पे फ़ोन जो है वो उठा हुआ है। First man hello, Mrs Stevenson hello, a little puzzled, hello is Mister Stevenson there, थोड़ा पजल्ड हैं, घबराई हुई हैं, है ना, असमंजस में है। वो सुनती हैं कि किसी और की व्यक्ति की आवाज़ है, क्योंकि वो एक्सपेक्ट कर रही थी कि उनका, उनके जो हस्बैंड है वो फ़ोन उठाएंगे, वो किसी और की आवाज़ सुनती हैं तो वो कुछ असमंजस में है। कहती हैं क्या मिस्टर स्टीवेंसन वहाँ हैं? तो फर्स्ट मैन फ़ोन पर बोलता है जैसे कि उसने इनको सुना ही नहीं। वो कहता है हेलो हेलो, और तेज़ हेलो। सेकेंड मैन जो होता है, दूसरी तरफ से जो आवाज़ आती है वो क्या है, slow beefy quality faintly foreign accent वाली हेलो, स्लो, धीमी एक कॉमन सी आवाज़ है जिसकी क्वालिटी फेंटली मतलब जिसका कि टोन थोड़ा धीमा है, मंदा सा है और फॉरेन एसेंट है, विदेशी लहजा है उसका, बोलने का एक ढंग, एसेंट माने होता है ढंग, ठीक, वो उस लहजे में बोलता है हेलो। तो फर्स्ट मैन कहता है हेलो जॉर्ज, दूसरा कहता है यस सर।
मिसेज स्टीवेंसन सुन रही हैं, है ना, वो बीच में बोल रही हैं लेकिन उनको उन वो दोनों सुन नहीं पा रहे और मिसेज स्टीवेंसन उन दोनों की बातें सुन रही हैं। वो कहती हैं louder and more imperious into phone, वो और तेज और थोड़े से घमंड के साथ बोलती हैं, hello who is this, hello कौन बोल रहा है, what number am I calling please, मैं किस नंबर पे बात कर रही हूँ, कौन है उधर। तो फर्स्ट मैन जो वो लोग तो सुन ही नहीं पा रहे थे, तो उन वो दोनों अपनी बात जारी रखते हैं। उसमें से पहला बोलता है, हमने we have heard from our client, he says the coast is clear for tonight. हमने अपने क्लाइंट से सुना है, वो कहता है कि आज किनारा साफ रहेगा, कोस्ट तट, किनारा जो है वो क्लियर है। सेकंड मैन बोलता है यस सर, हाँ जी। फर्स्ट मैन कहता है वेयर are you now, आप अभी कहाँ हैं। तो सेकंड दूसरा कहता है इन अ फ़ोन बूथ, एक फ़ोन बूथ से बोल रहा हूँ मैं। तो फर्स्ट मैन कहता है okay you know the address, आपको एड्रेस पता है। एलेवन ओ क्लॉक पे, at eleven o'clock the private patrol man goes round on Second Avenue for a beer. Be sure that all the lights downstairs are out. There should be only one light visible from the street. At 11:15, a subway train crosses the bridge. It makes a noise in case her window is open. इसका पहले मतलब समझते हैं। कोई वर्ड नहीं है जिसका मतलब ना पता हो। पेट्रोल मैन जो पेट्रोलिंग करते हैं, मतलब गश्त लगाने वाले, रात में चक्कर लगाने वाले। तो प्राइवेट है, प्राइवेट गश्त मैन मतलब सिक्योरिटी वाला समझ लो। और एवेन्यू माने होता है गली, ठीक। बियर शराब की एक क्वालिटी है, उसको बोलते हैं। तो पहला व्यक्ति बोलता है ओके आप फ़ोन बूथ में हैं, ठीक है, आपको एड्रेस पता है। रात के एलेवन ओ क्लॉक पे एक जो निजी सुरक्षाकर्मी है वहाँ का गश्त लगाने वाला है, वो जाता है कहाँ पर, दूसरी गली में जाता है बियर लेने के लिए। तब आप निश्चित करें कि सारी जो लाइट्स हैं वो नीचे की सीढ़ियों की बुझी हुई हो, हम्म, केवल एक लाइट जलती रहे जो गली से दिखती रहे। एलेवन फिफ्टीन पे एक सबवे ट्रेन है, वहाँ से भूमिगत अंडरग्राउंड निकलने वाली ट्रेन है जो ब्रिज को क्रॉस करती है। वहाँ से ब्रिज से एक ट्रेन क्रॉस करती है जो बहुत सारा शोर मचाती है। अगर उसकी विंडो खुली रही, अगर और वो चिल्लाई तो ट्रेन के साउंड में उसकी जो आवाज़ है वो दब जाएगी, ट्रेन के शोर में उसकी आवाज़ दब जाएगी। तो Mrs Stevenson shocked, mister Stevenson, Mrs Stevenson जो है वो शॉक हो जाती है, उनको धक्का लगता है। ओ hello, what number is this please. वो बोलती है कौन बोल रहा है, किस नंबर पे बात हो रही है, वो फिर भी पूछ रही हैं। तो सेकेंड मैन कहता है ओके I understand, क्योंकि उनको तो इनकी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही, वो दोनों आपस में बात कर रहे हैं। तो दूसरा व्यक्ति कहता है ओके I understand, ठीक है मैं समझ गया। फर्स्ट मैन बोलता है make it quick, as little blood as possible, our client does not wish to make her suffer long. First man, पहला व्यक्ति बोलता है कि इसको जल्दी करना, जल्दी जल्दी करना, जो भी करना, जितना कम हो सके उतना कम ब्लड बहे, क्योंकि हमारे जो क्लाइंट हैं जिन्होंने हमें ये काम सौंपा है वो नहीं चाहते कि उस महिला को ज़्यादा तकलीफ़ हो, ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए, खून बहुत थोड़ा बहना चाहिए। तो सेकेंड मैन कहता है अ नाइफ ओके सर, एक चाकू ठीक है? तो फर्स्ट मैन कहता है yes a knife will be okay, एक चाकू ठीक रहेगा। एंड रिमेंबर, याद रखना, remove the rings and bracelets and the jewellery in the bureau drawer, our client wishes it to look like simple robbery. वो कहता है, समझाकर फर्स्ट मैन बोलता है कि जो रिंग्स और ब्रेसलेट्स, अंगूठी और हाथ में पहने वाले कंगन या ब्रेसलेट जो भी उसने पहना हुआ हो महिला ने, आप निकाल लेना, और ब्यूरो ड्रॉर, ड्रॉर जो टेबल की ड्रॉर है उसमें से ज्वेलरी जो भी मिले वो आप निकाल लेना, क्योंकि हमारे क्लाइंट चाहते हैं कि ये एक रॉबरी की तरह दिखनी चाहिए, सिंपल रॉबरी का केस लगना चाहिए कि कुछ चोर घुसे और महिला के साथ चोरी की, लूट की और सामान लूट के ले गए और उसको मार दिया, ठीक है, ऐसा दिखना चाहिए। तो सेकेंड मैन कहता है ओके I get, हाँ मैं समझ गया, ओके। अब अ ब्लैंक बजिंग सिग्नल, और फिर क्या होता है, एक ब्लैंक सिग्नल बजने लगता है, ब्लैंक रिंग बजने लगती है, फ़ोन मतलब कट गया उधर से, वो दोनों की बात जिस फ़ोन पे हो रही थी वो लाइन डिस्कनेक्ट हो गई। मिसेस स्टीवेंसन ये सब सुन रही थी, क्लिकिंग फ़ोन, ओह वो फ़ोन को क्लिक करती हैं, ब्लैंक बजिंग सिग्नल कंटिन्यूज, वो जो बज रहा था ब्लैंक सिग्नल वो अभी भी बज रहा है, वो फ़ोन रख देती हैं। अब कहती हैं how awful, how अनस्पीकेबली, कितना भयानक है ये सब, और ये तो बताने लायक भी नहीं है, बोलने लायक भी नहीं है, कितना सब डरावना है ये सब। तो फर्स्ट ऑपरेटर डायलिंग फ़ोन बज, फिर वो डायल करती हैं और फ़ोन बजता है। कहाँ डायल करती हैं? टेलीफोन एक्सचेंज में। वहाँ फर्स्ट ऑपरेटर उठाता है फ़ोन और पूछता है योर कॉल प्लीज़, बताइए आपका नंबर। तो मिसेस स्टीवेंसन कहती हैं unnerved and breathless into phone. वो अननर्व्ड हैं, बहुत ज़्यादा घबराई हुई हैं, ब्रीथलेस हैं, एकदम सांस उनकी रुकी जा रही है, फ़ोन पर हैं। वो बोलती हैं, ऑपरेटर बोलता है I have just been cut off, क्या मेरा कॉल कट गया है? तो first operator, I am sorry madam, what number were you calling, आप किस नंबर पे कॉल कर रही थी? मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं why it was suppose to be Murray Hill, Four double zero nine eight but it was not some wires must have crossed. I was cut into a wrong number and I have just heard the most dreadful thing, a murder and imperiously operator you will simply have to retrace that call at once. अब मिसेस स्टीवेंसन घबराई हुई, डरी हुई हैं, उन्होंने अपनी सारी बात बता दी। उन्होंने कहा, क्यों? मैंने कहा था कि मेरा नंबर आप लगाएँ कहाँ पर? Murray Hill four double zero nine eight पे, लेकिन ये वो नहीं था। हो सकता है कोई वायर्स क्रॉस कनेक्टेड हो गए हों, इधर का उधर लग गया हो, और मुझे, मेरी कॉल जो है वो एक Wrong Number पर चली गई थी और मैंने वहाँ से कुछ ऐसा सुना है, इतना भयानक चीज़ सुनी है। ड्रेडफुल मतलब भयानक, डरावनी चीज़ सुनी है, एक मर्डर सुना है मैंने, खून, हत्या, इम्पेरियसली गर्व, घमंड के साथ, है ना, थोड़ा सा मतलब विनम्रता नहीं है उनकी आवाज़ में, वैसे बोल रही हैं अकड़ के साथ, कहती है ऑपरेटर तुम्हें अभी के अभी वापस से वही कॉल लगानी है, वो कॉल वापस से लगाओ, ट्रेस करो उसको, पता लगाओ कहाँ से आया था, वो कॉल लगा के दो मुझे। तो फर्स्ट ऑपरेटर कहता है I beg your pardon madam, I don't quite और डैश, मतलब अभी बात उसकी ख़त्म नहीं हुई। फर्स्ट ऑपरेटर कहता है मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ मैडम, लेकिन मैं बस वो बोल ही नहीं पाया। उसके पहले ही मिसेस स्टीवेंसन बोली, ओह मैं जानती हूँ कि ये एक Wrong Number था और मेरा कोई मतलब हक नहीं बनता है कि मैं दो लोगों के बीच की बातें सुनूं, लेकिन जो ये दो लोग हैं वो कोई शरीफ लोग नहीं हैं। They were cold blooded friends, मतलब निर्दयता से हत्या करने वाले हैं वो दोनों, और वो आज जा रहे हैं किसी महिला की हत्या करने, सम पुअर इनोसेंट वुमेन, कोई बेचारी निर्दोष महिला की हत्या करने जो घर में एकदम अकेली है और उसका घर जो है एक ब्रिज के पास है, पुल के पास है, और हमें we have to stop them, और हमें उनको रोकना होगा, उन चोरों को रोकना होगा ताकि वो उनकी हत्या न कर पाएँ। Find out what it was immediately, पता लगाओ कि ये क्या था, कहाँ चल रही थी कॉल, आप पता लगाओ। तो फर्स्ट ऑपरेटर बोलता है बट मैडम, तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं ओह तुम इतने मूर्ख क्यों हो, तुम इतने मूर्ख क्यों हो, मैं दो बार बता चुकी, अब सुन नहीं रहे हो। Look it was obviously a case of some little slip of the finger, मैं समझती हूँ कि आपकी गलती जो थी सिंपली कोई गलत नंबर डायल होने से हो गया था। I told you, मैंने आपको कहा था कि आप मरे हिल मिलाइए four double zero nine eight, लेकिन आपने मिलाया मेरे लिए, लेकिन आपकी फिंगर गलती से कोई दूसरा नंबर डायल कर गई। अब मैं चाहती हूँ and I was connected with some other, और मेरा कॉल किसी दूसरे के साथ कनेक्ट हो गया। I could hear them, मैं उनको सुन सकती थी लेकिन वो मुझे नहीं सुन पा रहे थे। और अब मैं सिर्फ यही चाहती हूँ कि ये देखना चाहती हूँ कि आप वो न, गलती फिर से करें। आप वो गलती फिर से क्यों नहीं कर सकते? जब अनजाने में गलती हो सकती है तो एक बिना अब उद्देश्य है, एक पर्पज के लिए आप वो मिस्टेक फिर से कर दो। क्यों आप क्यों नहीं कर सकते वापस से वही नंबर डायल करने का, और उसी केयरलेस मैनर में जिस लापरवाही से आपने पहले डायल किया था वैसे ही डायल करो तो वही गलती दोबारा हो जाएगी और वही नंबर शायद फिर से लग जाए। आप कोशिश करो। तो first operator quickly, Murray Hill four double zero nine eight, I will try it, try to get it for you madam. वो कहता है ठीक है, मरे हिल को मिलाने का मैं कोशिश करता हूँ आपके लिए। मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं स्कार सरकास्टिकली, माने होता है व्यंग्यपूर्वक, मजाक बनाते हुए, सरकास्टिकली बोलती है थैंक यू, मजाक बनाते कि हाँ थैंक यू, चलो समझ में तो आई। Sound of ringing busy signal, अब फिर रिंगिंग का साउंड आता है, फिर बिजी का सिग्नल आ जाता है। फर्स्ट ऑपरेटर बोलती है, बोलता है I am sorry, Murray Hill four double zero nine eight is busy, ये नंबर बिजी है। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं फ्रेंटिकली क्लिकिंग रिसीवर, फ्रेंटिकली पागलों की तरह है ना, जो फ्रेनेटिक होते हैं, कुछ सनकियों की तरह ऐसा फ़ोन को क्लिक करते हुए बोलती हैं ऑपरेटर ऑपरेटर। तो बोलता है यस मैम। तो कहती हैं मिसेस स्टीवेंसन एंग्रली, गुस्से में बोलती हैं you did not try to get the wrong number at all, तुमने रॉन्ग नंबर मिलाने की कोशिश नहीं की, तुमने सही नंबर डायल किया होगा इसलिए बिजी आ रहा है। मैंने एकदम क्लियरली तुमसे कहा है, एक्सप्लिसिटली मतलब एकदम क्लियरली कहा है कि तुम रॉन्ग नंबर डायल करो, राइट मत करो, सही तरह से नहीं गलत तरह से डायल करो। तो फर्स्ट ऑपरेटर कहता है I am sorry, what number were you calling, मुझे माफ़ करें, आप कौन सा नंबर चाह रही हैं, क्या नंबर डायल करूँ मैं। तो मिसेज स्टीवेंसन गुस्से में बोलती हैं can not you for once forget what number I was calling, क्या तुम एक बार भूल नहीं सकते कि मैं क्या नंबर डायल कर रही थी। एंड do something specific, और वो ना सोच के कुछ अलग करो। मैं ये चाहती हूँ कि तुम उस कॉल को ट्रेस करो, ये हम मेरी सिविक ड्यूटी है, एक नागरिक का कर्तव्य है, एक इंसान का कर्तव्य है और ये तुम्हारी भी एक नागरिक होने के सिटीजन होने के नाते ड्यूटी बनती है कि उस कॉल को ट्रेस करो, ताकि वो जो खतरनाक किलर्स हैं, डेंजरस किलर्स हैं, उनको गिरफ्तार किया जा सके, पकड़ा जा सके, ठीक है। और अगर आप ऐसा नहीं करते तो, और डैश डैश और भी बहुत कुछ बोलती हैं। तो first operator glancing and wearily देखता रह जाता है, सोचता रह जाता है परेशान होके। वो कहता है अच्छा, I will connect you with the chief operator, मैं आपकी कॉल सबसे प्रमुख ऑपरेटर के साथ कनेक्ट कर देता हूँ, सबसे बड़ा व्यक्ति जो यहाँ पर है सीनियर, उसके साथ कनेक्ट करते हो, आप उनको बताइए। तो मिसेस स्टीवेंसन कहती प्लीज़ साउंड ऑफ, हाँ करो। तो first operator, Miss Curtis will you pick up on seventeen please, Miss Curtis क्या आप सेवनटीन नंबर को पिक करेंगी? Chief operator, middle aged efficient types, yes dear what is the trouble, हाँ बिल्कुल बताओ क्या प्रॉब्लम है। तो फर्स्ट ऑपरेटर बोलता है somebody wanting a call traced can not make head or tail of it, कोई चाहता है कि मैं कोई कॉल को ट्रेस करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, हेड और टेल ऑफ इट मतलब समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या बोल रहे हैं। तो चीफ ऑपरेटर बोलते हैं श्योर डियर, सेवनटीन ना, कूलली एंड प्रोफेशनली, जैसे होते हैं है ना प्रोफेशनल्स, एकदम शांति के साथ ठंडे उससे प्रोफेशनल वे में उठाते हैं फ़ोन और बोलते हैं yes this is the chief operator, हाँ मैं चीफ ऑपरेटर बोल रहा हूँ। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं chief operator I want you to trace a call, a telephone call immediately. Chief operator मैं चाहती हूँ कि आप एक कॉल को ट्रेस करें अभी के अभी, तुरंत। I don't know where it came from, मैं नहीं जानती ये कहाँ से आई थी। But it is absolutely necessary, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको ट्रैक किया जाए, इसका पता लगाया जाए, क्योंकि ये एक मर्डर के बारे में है, एक किसी की हत्या के बारे में है, एक टेरिबल भयानक cold blooded murder of a poor innocent woman tonight at eleven fifteen. ये एक हत्या के बारे में है, भयानक हत्या, निर्दयता के साथ एक गरीब बेचारी औरत, निर्दोष औरत की हत्या होने वाली है। कब? आज रात इलेवन फिफ्टीन पे। चीफ ऑपरेटर कहते हैं अच्छा, कहती हैं अच्छा। मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं हाई स्ट्रंग डिमांडिंग। अब उनकी जो आवाज़ की वॉल्यूम है वो बढ़ जाती है उनके उनके ठंडे जवाब सुन के। कहती हैं, डिमांड करते हुए बोलती हैं can you trace it for me, क्या आप इसका पता लगा सकती हैं मेरे लिए? Can you track down those man, क्या आप उन लोगों को पकड़वा सकती हैं, पता लगा सकती हैं? तो chief operator it depends madam, वो बोलती हैं कि ये निर्भर करता है।
तो मिसेस स्टीवेंसन पूछती हैं किस चीज़ पे, किस चीज़ पे निर्भर करता है? तो चीफ ऑपरेटर कहती है it depends on whether the call is still going on. वो कहती हैं कि क्या कॉल अभी भी चल रही है? तो it if it is a live call, अगर ये अभी भी चल रही है तो हम इसको ट्रेस कर सकते हैं अपने इक्विपमेंट पे, और अगर ये डिस्कनेक्ट हो गई है तो हम नहीं कर सकते हैं। कॉल ट्रेस करने के लिए कॉल का चलना ज़रूरी है, कॉल अगर चल रही है हम तभी कर सकते हैं। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं डिस्कनेक्टेड, ये डिस्कनेक्ट हो चुकी है। तो चीफ ऑपरेटर बोलती हैं if the parties have stop talking to each other, क्या उन लोगों ने आपस में बात करना बंद कर दिया है? तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती है ओह अरे लेकिन लेकिन of course they must have stop talking to each other by now, अभी तक तो उन्होंने बिल्कुल बंद कर दी होगी बात करना आपस में। That was at least five minutes ago, ये कम से कम पाँच मिनट पहले की बात है। And they did not sound like the types who would make a long call, और वो उस तरह के लग भी नहीं रहे थे अपने आवाज़ से कि वो लोग लंबी बात करने वाले हैं, कि लंबी बात करेंगे। Chief operator, well I can try tracing it now, what is your name madam? तो चीफ ऑपरेटर बोलती हैं ठीक है, अब अभी मैं ट्रेस करने की, आपका नाम क्या है मैडम? तो मिसेस स्टीवेंसन कहती हैं मिसेस स्टीवेंसन, अपना नाम बताती हैं Mrs Albert Stevenson, but listen, लेकिन सुनो, एंड योर टेलीफोन नंबर? तो मिसेस स्टीवेंसन और ज़्यादा चिढ़ कर बोलती हैं plaza four double two nine five, but if you go wasting all this time, लेकिन तुम ये सब टाइम वेस्ट क्यों कर रही हो, ये सब पूछ के टाइम क्यों बर्बाद कर रही हो? Chief operator, and what is your reason for wanting the call traced, आपका कारण क्या है, आप ये कॉल ट्रेस क्यों करना चाहती हैं? तो मिसेस स्टीवेंसन कहती हैं my reason, well for heaven sake is it not it obvious, I overheard two men, they are killers, they are planning to murder this woman, it is a matter for the police. वो कहती मेरा कारण, अरे भगवान के लिए मैंने दो लोगों को सुन लिया है बात करते हुए जो किलर्स हैं और वो किसी महिला को मारने वाले हैं, ये मैटर है पुलिस का, गंभीर मुद्दा है, अपराध होने वाला है। तो चीफ ऑपरेटर बोलती है कि have you told the police, क्या आपने पुलिस को बताया है? तो मिसेस स्टीवेंसन कहती है नो, how could I, नहीं बताया, मैं कैसे बता सकती हूँ। तो चीफ ऑपरेटर बोलती है are you making this check into a private call purely as a private individual, तो क्या आप चाहती हैं कि मैं एक प्राइवेट कॉल को एक प्राइवेट व्यक्ति के लिए, तो किसी निजी व्यक्ति के लिए, किसी दूसरे निजी व्यक्ति की कॉल को, किसी व्यक्ति की निजी कॉल को ट्रेस करूं? ठीक है। तो मिसेस स्टीवेंसन कहते हैं यस बट मीनवाइल, हाँ लेकिन सुनो तो, ये प्राइवेट कहाँ रह गया? जब वो व्यक्ति लोग किसी के लिए क्राइम करने जा रहे हैं तो ये प्राइवेट नहीं रह गया। तो चीफ ऑपरेटर बोलती हैं, well Mrs Stevenson, I seriously doubt whether we could make this check for you at this time just on your say. As a private individual we would have to have something more official. Chief operator बोलती है, अच्छा मिसेस स्टीवेंसन, मुझे सीरियसली डाउट हो रहा है, गंभीर रूप से संदेह है कि हम ऐसा कुछ चेक कर पाएंगे सिर्फ एक किसी व्यक्ति के कहने पर, क्योंकि हमें कुछ ऑफिशियल है ना, कुछ औपचारिकताएं भी निभानी पड़ती हैं, ऑफिस वर्क में हमें जवाब देना पड़ता है, इसलिए हमें कुछ और भी चाहिए। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं, oh have not sake, you mean to tell me I can not report a murder without getting tied up in all this red tape? Why, it's perfectly idiotic. All right then, I will call the police. The slams off, she slams off dialing. Mrs Stevenson कहती हैं, अरे भगवान के लिए आप मुझे ये बताना चाहती हैं कि मैं एक मर्डर को रिपोर्ट नहीं कर सकती जब तक कि ये सारे चक्करों में मैं ना पड़ जाऊं, सारे रेड टेप्स में। मतलब रेड टेप मतलब होता है पूरे प्रोसेस फॉलो करना, ऑफिशियल प्रोसेस को फॉलो करना, वो भी सिर्फ आपके कहने पर। वाई इट्स परफेक्टली इडियोटिक, ये बिल्कुल पूरी तरह मूर्खतापूर्ण है कि हम वेट करें। ऑल राइट देन, ठीक है फिर मैं पुलिस को ही कॉल लगाती हूँ, और वो फ़ोन रख देती हैं। Second operator, your call please. Mrs Stevenson बोलती हैं बहुत गुस्से में, police department please. Second operator, ringing the police department, ring twice, the phone is picked up. दो बार घंटी जाती है और फ़ोन उठ जाता है। सर्जेंट डफी उधर फ़ोन उठाते हैं, बोलते हैं police department precinct 43, Duffy speaking. Address बताते हुए डफी बोल रहा हूँ। मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं, police department, oh this is Mrs Mrs Stevenson, Mrs Albert Smith Stevenson of 53 North Sutton Place, I am calling to report a murder. अपना नाम और पता बताकर मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं कि मैं एक मर्डर की रिपोर्ट करना चाहती हूँ। सर्जेंट डफी बोलता है, हम्म, अरे, तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती है, आई मीन कि मर्डर अभी तक हुआ नहीं है, has not been committed yet, अभी तक हुआ नहीं है। I just heard plans for it over the telephone, मैंने केवल प्लान सुने हैं, टेलीफोन पर इसके प्लान सुने हैं।
डिस्टिंक्टली, स्पष्ट रूप से। दो लोग थे जो बात कर रहे थे और वो जा रहे हैं किसी महिला की हत्या करने आज रात ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पे, और वो रहती है एक ब्रिज के पास, वो महिला का घर एक ब्रिज के पास है। तो सर्जेंट डफी बोलता है यस मैम, ठीक है मैम। मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं and there was a private patrol man, और वहाँ पर एक निजी सुरक्षाकर्मी है, गश्त लगाने वाला है, जो कि दूसरी गली में बियर लेने चला जाता है। और एक तीसरा व्यक्ति भी था, अ क्लाइंट, हम्म, जो उनका क्लाइंट है जिसने उन दोनों को ये काम सौंपा है, who was paying to have the poor woman murdered, जो उस बेचारी महिला की हत्या के लिए पैसे दे रहा है, उनको धन दे रहा है। They were going to take her rings and bracelets and dash dash dash, और वो पूरी बात बता रही है। यूज़ अ नाइफ, और वो एक चाकू का प्रयोग करेंगे, एक चाकू का यूज़ करेंगे। Well it's unnerved me dreadfully and I am not well dash dash. बोलती है मैं इससे बहुत ज़्यादा घबरा गई हूँ, भयानक रूप से घबरा गई हूँ और मैं ठीक नहीं हूँ। और भी बोल रही हैं इसके पहले ही सर्जेंट डफी बोलता है I see, when was all this ma'am, ये सब कब हुआ मैडम? तो मिसेस स्टीवेंसन कहती है अबाउट एट मिनट्स एगो, लगभग आठ मिनट पहले। ओह रिलीव्ड, राहत लेते हुए। Then you can do something, you do understand, तो आप कुछ कर सकते हैं, आप समझ पाए? तो सर्जेंट डफी बोलता है and what is your name ma'am, आपका नाम क्या है मैडम? तो मिसेस स्टीवेंसन इम्पेशेंटली, अधीरता से, धैर्य खोते हुए बोलती हैं Mrs Stevenson, Mrs Albert Stevenson मेरा पूरा नाम है। सर्जेंट डफी बोलता है और आपका एड्रेस? तो एड्रेस बताती हैं fifty three North Sutton Place, that is near a bridge, the Queensboro Bridge you know, and we have a private patrol man on our street and Second Avenue. अपना पूरा एड्रेस बताती हैं। तो sergeant Duffy, and what was the number you were calling, और वो नंबर क्या था जिस पर आप बात कर रहे थे? तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं Murray Hill four double zero nine eight, but was not the number I overheard, लेकिन ये वो नंबर नहीं था जिस पर मैंने बातें सुनी। I mean, मेरा मतलब है Murray Hill four double zero nine eight, ये मेरे हस्बैंड के ऑफिस का नंबर है और वो वहाँ पर लेट नाइट तक वर्क कर रहे हैं। I was trying to reach him to ask him to come home, मैं उनसे बात करने की कोशिश कर रही थी ताकि मैं उनसे बात करके कह सकूं कि वो घर आ जाएं, लेकिन मेरी बात नहीं हो पाई। You know, आप जानते हैं, it is the maid's night off, और रात में मेड की भी छुट्टी रहती है, नौकरानी जो है उसकी भी छुट्टी रहती है। And I hate to be alone, और मुझे अकेला रहना पसंद नहीं है, अच्छा नहीं लगता। Even though he says I am perfectly safe, यद्यपि वो कहते हैं कि मैं एकदम पूरी तरह से सुरक्षित हूँ, as long as I have the telephone right beside my bed, जब तक टेलीफोन मेरे बेड के किनारे है तब तक मैं एकदम सुरक्षित हूँ, जैसा कि वो मुझसे कहते रहते हैं। तो सर्जेंट डफी बोलता है सॉलिडली, दृढ़ता के साथ, वेल अच्छा, we will look into it, हम देखेंगे इस मामले में Mrs Stevenson, and see if we can check it with the telephone company, और हम देखते हैं कि क्या हम टेलीफोन कंपनी के साथ इसको चेक करवा सकते हैं कि नहीं। तो मिसेस स्टीवेंसन कहती हैं, गेटिंग इम्पेशेंट, अधीरता से धैर्य खोते हुए बोलती हैं, लेकिन टेलीफोन कंपनी ने कहा कि वे नहीं चेक कर सकते इसको, क्योंकि बात उन लोगों ने बात करना बंद कर दिया है, इसलिए वो इसको चेक नहीं कर सकते। <clears throat> I have already taken care of that, मैं इसकी पहले ही जांच कर चुकी हूँ, पता लगा चुकी हूँ कि वो कर सकते हैं कि नहीं। तो सर्जेंट डफी बोलता है, ओ यस, अरे हाँ। Mrs Stevenson high banded, high pitch में, ऊंचे आवाज़ में बोलती हैं, personally I feel you ought to do something far more immediate and drastic than just check the call. मैं व्यक्तिगत रूप से ये फील कर रही हूँ कि आपको कुछ बहुत जल्दी और अच्छा मजबूत कदम उठाना पड़ेगा उस कॉल को चेक करने के लिए। What does, what good does checking the call do if they have stopped talking? क्या तरीका है कॉल को चेक करने का अगर उन्होंने बातचीत करना बंद कर दिया हो। By the time you track it down they will already have committed the murder. जिस टाइम तक आप कॉल का पता लगा पाएंगे उस समय तक उन्होंने मर्डर कर दिया होगा। तो सर्जेंट डफी बोलता है, well we will take care of it, ठीक है हम इसका ध्यान रखेंगे, लेडी डोंट वरी, आप चिंता ना करें, आप चिंता ना करें। मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं, I would say the whole thing calls for a search, a complex and thorough search of the whole city. मैं ये कहना चाहूँगी कि ये सारे जो मामला है इसमें एक सर्च की ज़रूरत है, खोज करने की ज़रूरत है, एक गंभीर मसला है ताकि इस पूरे शहर की जांच की जाए। I am very near a bridge, मैं एक ब्रिज के पास हूँ, and I am not well, और मैं ठीक नहीं हूँ। तो सर्जेंट डफी बोलता है, well then there is nothing for you to worry about is there, कि आप इस बारे में बिल्कुल भी चिंता ना करें, कुछ भी ऐसा नहीं है। And now you will just leave the rest of this to us, अब ये सब आप हम पर छोड़ दीजिए और आप निश्चिंत हो जाइए, चिंता ना करिए। तो मिसेस स्टीवेंसन कहाँ छोड़ने वाली थी, उन्होंने कहा but what will you do, लेकिन आप करेंगे क्या, अब बहुत देर हो गई है, लगभग ग्यारह बजने वाला है, इलेवन तो बजने वाला है।
तो सर्जन डफी बोलता है firmly we will take care of it lady, आप चिंता न करें, हम इसका ख्याल रखेंगे। तो Mrs Stevenson, will you broadcast it all over the city, क्या आप पूरे शहर में इसका प्रसारण करवाएंगे? ब्रॉडकास्ट मतलब रेडियो पे जारी करवा देंगे warning. And send out squads, और अपने दलों को भेजेंगे, खोजी दस्ते भेजेंगे बाहर। And warn your radio cars to watch out, और अपनी कार में जो रेडियो है उनमें वार्निंग भेजेंगे कि वो नज़र रखें, specially in suspicious neighbourhoods like mine, विशेष रूप से वैसे एरिया में जहाँ जैसा मेरा है, जैसा कि मेरा है। सर्जन डफी बोलता है more firmly, lady I said we would take care of it, हमने कहा मैडम कि हम इसका ध्यान रखेंगे। Just now I have got a couple of other matters here on my desk that require my immediate action. वो बोलती अभी मेरे टेबल पे बहुत सारा काम है जिसको मुझे ध्यान देना है, जिसको मुझे करना है, तो आप छोड़ दीजिए इसको। मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं ओ, she slams down the receiver hard, idiot, मूर्ख कह के वो फ़ोन को रख देती हैं। इन बेड, बिस्तर में, looking at phone nervously, phone की तरफ देखते हुए सोचती हैं, now why did I do that, मैंने ये क्यों किया। Now he will think I am a fool, अब वो सोचेगा कि मैं एक मूर्ख हूँ। Why does not Albert come home, Albert घर क्यों नहीं आया अभी तक। Why does not he, वो अभी तक क्यों नहीं आया। साउंड ऑफ डायलिंग, तो डायलिंग का साउंड होता है। फर्स्ट ऑपरेटर बोलता है your call please, हाँ आपकी कॉल। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं ऑपरेटर भगवान के लिए क्या आप मेरे लिए मरे हिल का number four double zero nine eight लगा देंगे दोबारा से। मैं I can not think, मैं नहीं सोच सकती, what is keeping him so long, इतना टाइम क्यों लग रहा है बात करने में। तो first operator ringing Murray Hill four double zero nine eight, ring जा रही है, रिंगिंग बिजी सिग्नल, रिंग जाती है और बिजी का सिग्नल आ जाता है। The line is busy. Mrs Stevenson nastily I can hear it, गुस्से में बोलती हैं हाँ मैं सुन सकती हूँ कि फ़ोन बिजी है। You don't have to tell me, आपको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। I know it's busy, मैं जानती हूँ ये बिजी है फ़ोन। स्लैम्स डाउन रिसीवर, और फ़ोन को रख देती हैं। If I could only get out of this bed for a little while, अगर मैं थोड़े समय के लिए भी इस बेड से बाहर निकल सकती। If I could get a breath of fresh air और just lean out of the window and see the street, और काश मैं बाहर निकल सकती थोड़ी देर के लिए और विंडो पर जाकर बाहर देख सकती और फ्रेश एयर में सांस ले सकती एंड सी द स्ट्रीट और गली में देख सकती। काश ऐसा वो सोच रही हैं। The phone rings, phone की घंटी बजती है। She darts for it instantly, वो तुरंत इसको उठा लेती हैं। Hello Albert, Albert, hello hello hello, oh what is the matter with this phone, पता नहीं क्या हुआ है इस फ़ोन को। Hello hello, slams down the receiver और रिसीवर को पटक देती है। The phone rings again, phone दोबारा बजता है। वंस शी पिक्स अप, और फिर वो उठा लेती हैं। Hello hello, oh for heaven sake who is this, भगवान के लिए किसने मिलाया है। हेलो हेलो कह के slams down the receiver, receiver को फिर से पटक देती है। डायल्स ऑपरेटर, और ऑपरेटर को डायल करती हैं। थर्ड ऑपरेटर कॉल रिसीव करता है। योर कॉल प्लीज़, आपकी कॉल है। वेस्टर्न यूनियन का मैन है, वेस्टर्न यूनियन से एक व्यक्ति बोलता है। This is Western Union, ये वेस्टर्न यूनियन है। I have a telegram here for Mrs, मेरे पास एक टेलीग्राम है मिसेज स्टीवेंसन के लिए। टेलीग्राम क्या होते थे? मैसेज होते थे, अर्जेंट मैसेजेस, ठीक है। तो is there anyone there to receive the message, क्या घर पे कोई है जो मैसेज रिसीव कर सके? तो Mrs Stevenson trying to calm herself, I am Mrs Stevenson, अपने आप को शांत करते हुए बोलती हैं, हाँ मैं हूँ मिसेज स्टीवेंसन। वेस्टर्न यूनियन का व्यक्ति बोलता है, रीडिंग फेयरली, धीमे से पढ़ते हुए। The telegram is as follows, आपका जो मैसेज है वो इस तरह से है। Mrs Albert Stevenson, 53 North Sutton Place, New York, darling terribly sorry, प्रिय बहुत अच्छा हृदय से मैं माफ़ी चाहता हूँ। Try to get you for the last hour, अगले पिछले घंटे में मैंने कोशिश की तुम्हें कॉल करने की, तुम्हारा लाइन बिजी थी, लेकिन तुम्हारी लाइन टेलीफोन लाइन बिजी आ रहा था। मैं जा रहा हूँ अभी बॉस्टन 11 पी एम पे, बोस्टन के लिए निकल रहा हूँ अभी आज रात को, एक अर्जेंट बिजनेस पे, एक बहुत ज़रूरी काम है इसलिए मैं निकल रहा हूँ। बैक टुमारो आफ्टरनून, कल दोपहर बाद आ जाऊँगा। कीप हैप्पी, खुश रहो। लव, साइंड एल्बर्ट। एल्बर्ट के साइन वाला ये message. Mrs Stevenson breathlessly aghast to herself, उनकी सांस रुक जाती है घबराहट में, घबराई हुई अपने आप से कहती है ओ नो, अरे नहीं, मतलब अकेले रहने से उन्हें डर लगता है।
और अब उनको सारी रात अकेले रहना पड़ेगा क्योंकि वो कल दोपहर में हस्बैंड आ रहा है, उसका भी मैसेज आ गया कि वो आज रात को बाहर जा रहा है, बोस्टन जा रहा है। तो वेस्टर्न यूनियन का व्यक्ति जो है वो कहता है दैट इज़ ऑल, यही लिखा है मैसेज में मैडम, क्या आप चाहती हैं कि मैं इसकी एक कॉपी आपके यहाँ डिलीवर करूँ? तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती है नो नो थैंक यू, नहीं नहीं धन्यवाद। वेस्टर्न यूनियन का व्यक्ति बोलता है thank you madam, good night. He hangs up phone, वो लाइन डिस्कनेक्ट कर देता है धन्यवाद बोल के। Mrs Stevenson mechanically to phone, good night. Phone में एक मशीन की तरह गुड नाइट बोल के फ़ोन को रख देती हैं धीरे से और अचानक से रोने लगती हैं, फूट फूट कर रोने लगती हैं, सडनली बर्स्ट इनटू टीयर्स, फूट फूट कर रोने लगती हैं। No no it is not true, ये सच नहीं है। He could not do it, वो ऐसा नहीं कर सकता, वो जानता है मैं एकदम अकेली रह जाऊंगी, ये कोई चाल है, कोई बहुत बुरी चाल है ये, है ना। फिएंडिश माने अति अप्रिय, बहुत खतरनाक चाल है ये। शी डायल्स ऑपरेटर, वो ऑपरेटर को डायल करती हैं। Fourth operator, coolly your call please. तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं वेरी अनॉयड एंड इम्पेरियस, बहुत गुस्से में है और अधीरता के साथ बोलती हैं hello operator, I don't know what is the matter with this phone tonight but it is positively driving me crazy. मैं नहीं जानती इस फ़ोन को क्या हुआ है, लेकिन ये जान रही हूँ कि ये फ़ोन मुझे आज पागल कर देगा। I have never seen such inefficient miserable service, मैंने इतनी अक्षमतापूर्ण बेकार बुरी सर्विस कभी नहीं देखी है। नाउ लुक, अब देखो, I am an invalid and I am very nervous, मैं बहुत बीमार और घबराई हुई हूँ। And I am not suppose to be annoyed, और मुझसे ये उम्मीद की जाती है कि मैं गुस्सा भी ना करूँ। लेकिन if this keep on much longer, लेकिन अगर ये ज़्यादा लंबे समय तक चलता रहा तो, तो third operator, a young sweet type, छोटा कोई है कम उम्र का, वो ना मीठी आवाज़ में बोलता है what seems to be trouble madam, क्या प्रॉब्लम है आपको? तो मिसेस स्टीवेंसन कहती हैं वेल एवरीथिंग इज़ रॉन्ग, सब कुछ ही तो ख़राब है। The whole world could be murdered, सारी दुनिया की हत्या की जा सकती है। For all you people care, क्योंकि आप लोगों को कोई चिंता नहीं है। And now my phone keeps ringing, और अब मेरा फ़ोन बजते चला जा रहा है, बार बार बज रहा है। Ringing and ringing and ringing every five second, हर पाँच सेकेंड में मेरा फ़ोन बज रहा है। और सो, और जब मैं इसको उठाती हूँ, there is no one there, कोई आवाज़ भी नहीं आती वहाँ से।
Third operator, I am sorry madam, if you will hang up I will test it for you. अगर आप फ़ोन रखेंगी तो मैं चेक कर लूँगी कि क्या प्रॉब्लम है। असुविधा के लिए खेद है। मिसेस स्टीवेंसन कहती है check it, check it, please check करिए। That is all anybody can do, यही है जो कोई भी कर सकता है। Of all the stupid idiotic, सारे जो मूर्खतापूर्ण मूर्ख हैं वो। सी हैंग्स अप, वो फ़ोन रख देती हैं। ओ what the use, क्या फ़ायदा है इसका। स्टीवेंसन फ़ोन रिंग्स अगेन, दोबारा से बजता है फ़ोन। वो उसे उठाती हैं, hello hello, stop ringing, do you hear me, phone करना बंद करो, तुम सुन रहे हो ना, तुम क्या चाहते हो। Do you realise you are driving me crazy, तुम्हें पता है तुम मुझे पागल कर रहे हो। स्टार्क स्टेयरिंग, है ना, घूरते हुए वो बोलती हैं। वेस्टर्न यूनियन का व्यक्ति डल डल फ्लैट आवाज़ में बोलता है, हेलो, क्या ये प्लाजा four double two nine five है? मिसेस स्टीवेंसन सांस रोकते हुए, हाँ है। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं, operator try that Murray Hill four double zero nine eight number to me just once more, एक बार और ट्राई करिए ये नंबर। तो फोर्थ ऑपरेटर बोलती है, ringing Murray Hill four double zero nine eight, the call goes through, we hear ringing at the other end, ring after ring. Ring जा रही है, हम कोशिश कर रहे हैं, रिंग पे रिंग जा रही है। मिसेस स्टीवेंसन, वो चला गया है, he has gone, वो चला गया है। ओ एल्बर्ट, अरे एल्बर्ट, तुम ऐसा कैसे कर सकते थे, तुम कैसे कर सकते हो। और वो ऐसा कहकर फ़ोन रख देती हैं। शॉबिंग पिटिंगली, दयालु, दयापूर्ण ढंग से रोते हुए खुद से कहती हैं। टर्निंग रेस्टलेसली, खुद बेचैन हो जाती हैं। But I can not be alone tonight, लेकिन मैं आज रात को अकेली नहीं रह सकती। If I am alone one more second, अगर मैं एक और सेकेंड अकेली रही, I don't care what he says, मैं नहीं चिंता करती कि वो क्या कहेंगे या क्या खर्चा होगा। I am a sick woman, मैं एक बीमार महिला हूँ और मैं इसकी अधिकारी हूँ। और she dials information, वो इन्फॉर्मेशन को डायल करती है। इन्फॉर्मेशन एक इंक्वायरी टाइप का नंबर जहाँ से आप कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं फ़ोन के regarding. Information, this is information, Mister Stevenson, I want the telephone number of Henchley hospital, मुझे हेंचले हॉस्पिटल का नंबर चाहिए। तो information, Henchley hospital, do you have the address madam? Mrs Stevenson, no, it is somewhere in seventies, though it is a very small private and exclusive hospital where I had my appendix out two years ago. Henchley, H E N C. तो इन्फॉर्मेशन वो बताते हैं कि हमने यहाँ पे दो साल पहले मेरा अपेंडिक्स का ऑपरेशन करवाया था। ये एक छोटा सा प्राइवेट और अच्छा हॉस्पिटल है, मुझे एड्रेस नहीं मालूम। तो इन्फॉर्मेशन बोलता है ठीक है।
एक मिनट। मिस्टर स्टीवेंसन प्लीज़ जल्दी करिए, प्लीज़ जल्दी करिए, क्या टाइम हुआ अभी? तो इन्फॉर्मेशन, मुझे नहीं मालूम मैडम, आप टाइम पता लगाने के लिए seven one two one two dial कर सकते हैं। Seven one two one two dial करके आप टाइम पूछ सकती हैं। तो मिसेस स्टीवेंसन इरिटेट हो जाती हैं, चिढ़ जाती हैं, वो कहती हैं भगवान के लिए could not you, क्या आप नहीं बता सकते? तो information, the number of Henchley hospital is Butterfield seven zero one zero five madam, Henchley hospital का नंबर ये है। ठीक। Mrs Stevenson, Butterfield seven zero one zero five, okay. She hangs up, वो फ़ोन रख देती हैं। बिफोर शी फिनिशेस स्पीकिंग, बोलना बंद करें वो, immediately dials the number as she repeats it, the phone rings. Phone बज उठता है। वुमेन मिडिल एज्ड, एक मध्यम उम्र की, मतलब फिफ्टी एज वाली महिला, सॉलिड फॉर्म प्रैक्टिकल आवाज़ में, मजबूत दृढ़ आवाज़ में बोलती है, Henchley hospital, good evening. Mrs Stevenson बोलती हैं हाई बैंडेड, ऊंची आवाज़ में, I want the nurses register at once. मैं एक नर्स का रजिस्ट्रेशन कराना चाहती हूँ, मतलब एक नर्स चाहती हूँ अपने लिए। I want a trained nurse, मेरे को एक प्रशिक्षित नर्स चाहिए। I want to hire her immediately for the night, मैं आज रात के लिए उसको हायर करना चाहती हूँ। Women, I see, and what is the nature of the case. महिला बोलती है कि हाँ ठीक है, और केस का नेचर क्या है, मतलब आपकी बीमारी क्या है? तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती है नर्व्स, मैं घबराई हुई हूँ, I am very nervous, I need soothing, मुझे आराम की ज़रूरत है, मुझे साथ की ज़रूरत है। My my husband is away, मेरे हस्बैंड दूर गए हुए हैं, and I am dash dash dash, और भी बहुत कुछ बोलती है। तो वुमेन वो जो फ़ोन पे है हॉस्पिटल से, वो बोलती है have you ever been recommended to us by the doctor in particular madam, क्या कोई डॉक्टर ने आपको बताया है कि हमारे हॉस्पिटल में आने के लिए? तो मिसेस स्टीवेंसन कहती है नहीं, लेकिन but I don't really see why all this catching is necessary, मुझे समझ में नहीं आता ये क्वेश्चन आंसर क्यों ज़रूरी है इतने। Catching question answer. I want a trained nurse, मुझे एक नर्स चाहिए, मैं एक पेशेंट थी आपके हॉस्पिटल में दो साल पहले, और I do expect to pay this person, और मैं उसके लिए पे कर दूंगी जो भी बनेगा, और that's it. तो we quite understand that. Woman बोलती है मैं समझ रही हूँ, हम समझते हैं आपकी बात को मैडम, लेकिन जो रजिस्टर्ड नर्स होती हैं वो बहुत कम है इस समय, और हमारे सुपरिटेंडेंट ने हमसे कहा है कि केवल उसी मामले में, उन्हीं मामलों में भेजा जाए नर्स को जहाँ पर एक फिजिशियन ने लिखा हो।
कि वहाँ पर एक ज़रूरी है, नर्स की आवश्यकता है, वहीं पर नर्स भेजी जाए। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं ग्रोइंग हिस्टीरिकल, थोड़ा सा चिढ़कर पागल होते हुए, गुस्से में पागल होते हुए बोलती हैं well it is absolutely necessary, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। I am a sick woman, मैं एक बीमार औरत हूँ, and I am very upset, और मैं बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ, गुस्से में हूँ। I am alone in this house, मैं अपने घर में एकदम अकेली हूँ। I am an invalid, मैं एकदम निरर्थक हो गई हूँ, अकेली हो गई हूँ। एंड टू नाइट, और आज की रात मैंने सुना है टेलीफोन पर दो लोगों को बात करते हुए, दैट अपसेट मी ड्रेडफुली, जिसने मुझे बुरी तरह से डरा दिया है। अबाउट अ मर्डर, एक खून के बारे में जो एक बेचारी महिला का होने वाला है। Who was going to be murdered at eleven fifteen tonight, रात के ग्यारह पंद्रह पर जिसका मर्डर होने वाला है, इस विषय में मैंने सुना है। इनफैक्ट वास्तव में अगर कोई तुरंत यहाँ नहीं आता तो मैं डरती हूँ कि मेरा दिमाग ख़राब हो जाएगा। I am out of mind my mind, मैं अपने दिमाग से बाहर हो सकती हूँ, मतलब मेरा दिमाग काम करना बंद कर सकता है। Almost off the handle by now, और उनका हैंडल जो है वो छूटने ही वाला है, रिसीवर हाथ से छूटने वाला है इतना बोलते बोलते। तो जो महिला है हॉस्पिटल वाली वो कहती है शांति के साथ, आई सी, ओके मैं देखती हूँ। Well I will speak to Miss Phillips as soon as she comes in, and what is your name madam. कहती हैं ठीक है मैं मिसेस फिलिप्स से बात करती हूँ, वो जब आती हैं जैसे ही, आपका नाम क्या है मैडम। तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं Miss Phillips, and when do you expect her in. वो मिस फिलिप्स जो है वो कब तक आ सकती हैं। तो women just fourteen minutes past eleven, ग्यारह बज के चौदह मिनट पे आ जाएंगी। Sound of phone receiver being lifted on same line as Mrs Stevenson a click. अब ये बात चली रही थी तभी मिसेस स्टीवेंसन को एक क्लिक सुनाई देती है, जैसे किसी ने फ़ोन उठाया। इन दोनों की बात चल रही है तीसरी लाइन में किसी ने फ़ोन उठाने की आवाज़ सुनी। तो Mrs Stevenson crying out, crying out चिल्लाते हुए बोलती है व्हाट इज़ दैट, ये क्या है। तो वुमेन महिला बोलती है what was what madam, क्या। मिसेस स्टीवेंसन कहती है that that click just now in my telephone, एक क्लिक की आवाज़ हुई, आपने सुनी अभी अभी हमारे मेरे फ़ोन में। As though someone had lifted the receiver off the hook of the extension phone downstairs. ऐसा लगा जैसे सीढ़ियों के नीचे जहाँ पर एक्सटेंशंस लगे हुए हैं, जहाँ से फ़ोन लाइन सबको डिस्ट्रीब्यूट हुई है, वहाँ पर लगता है किसी ने मेरा फ़ोन उठाया है और मेरी बातें सुन रहा है। तो वुमेन बोलती है I did not hear it, मैंने इसे नहीं सुना मैडम। नाउ अबाउट दिस, अब इसके बारे में। मिसेस स्टीवेंसन स्केयर्ड, डर जाती हैं, बट I did, लेकिन मैंने सुना है, कोई है घर में, इस घर में कोई है सीढ़ियों के नीचे, शायद किचन में, and they are listening to me now, और वो मुझे सुन रहे हैं।
They are. She hangs up the phone in a suffocated voice. वो फ़ोन को नीचे रख देती हैं और धीमी धीमी आवाज़ में बोलती हैं, I won't pick it up, मैं इसको नहीं उठाऊंगी, अब फ़ोन को नहीं उठाऊंगी। I won't let them hear me, मैं उनको अपनी बातें नहीं सुनने दूंगी। I will be quiet, मैं चुप हो जाऊंगी। एंड they will think, और वे सोचेंगे, विद ग्रोइंग टेरर, और उनका डर बढ़ता जा रहा है। But if I don't call someone now will while they are still down there, लेकिन अगर मैंने किसी को नहीं बुलाया तो वाइल जब वो नीचे हैं, there will be no time, उनको ऊपर आने में कोई समय नहीं लगेगा। मैं किसी को बुलाऊं या नहीं बुलाऊं, वो नीचे हैं, वो सीधे ऊपर आ जाएंगे। She dials operator, वो ऑपरेटर को डायल करती हैं। The phone rings twice, दो बार बजता है। Fifth operator, fat and lethargic, मोटा और आलसी सा व्यक्ति है। Your call please. तो Mrs Stevenson a desperate whisper, एक अति आतुर धीमी सी आवाज़ में बोलती हैं, operator I am in desperate trouble, मैं एक बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ। तो फिफ्थ ऑपरेटर, मैं आपको सुन नहीं पा रहा मैडम, प्लीज़ तेज़ बोलिए। तो मिसेस स्टीवेंसन अभी भी धीमी आवाज़ में बोलती हैं, मेरी हिम्मत नहीं है, I don't dare, मेरे में हिम्मत नहीं है, कोई है जो मेरी बातें सुन रहा है, अब मुझे आप सुन पा रहे हैं? तो फिफ्थ ऑपरेटर बोलता है, यस, बताइए किस नंबर पे कॉल करना है आपको? तो मिसेस स्टीवेंसन बोलती हैं अधीरतापूर्वक, you have got to hear me, आपने मुझे सुन लिया, oh please you have got to help me, आपको मेरी मदद करनी होगी। कोई है जो इस घर में घुस आया है, कोई है जो मेरा मर्डर करने वाला है, मेरी हत्या करने वाला है। And you have got to get to touch with me, और आपको मेरे टच में रहना होगा। Click of the receiver being put down in Mrs Stevenson line, और तभी आवाज़ होती है फ़ोन रखने की मिसेस स्टीवेंसन की लाइन पर। मिसेस स्टीवेंसन सुनती हैं कि किसी ने बातें सुन ली और वो फ़ोन रख रहा है। She bursts out wildly, वो तेज़ी से चीख पड़ती हैं। Oh there it is, he is, he has put down, देखा उसने अभी मेरी बात सुनी और उसने अभी अभी फ़ोन रखा है। He has put down the extension, उसने अभी अभी फ़ोन नीचे रखा है। He is coming, वो आ रहा है। शी स्क्रीम्स, वो चीखती है। He is coming up the stairs, वो ऊपर आ रहा है, सीढ़ियाँ चढ़ रहा है। हॉर्सली, बुरी तरह से, कर्कश स्वर में, फटी आवाज़ में। Give me the police department, please police को मिलाइए फ़ोन। स्क्रीमिंग द पुलिस, चीखते हुए the police. Fifth operator ringing the police department, phone rings, phone घंटी बज रही है, हम सुन पा रहे हैं।
We hear the sound of a train beginning to fade in. हम सुनते हैं एक ट्रेन का साउंड जो धीमा होता जा रहा है। ऑन सेकेंड रिंग, दूसरी रिंग पे मिसेस स्टीवेंसन स्क्रीम्स अगेन, दोबारा से चीखती हैं। But the roaring of the train. Second ring बजती है, मिसेस स्टीवेंसन दोबारा से चिल्लाती हैं, लेकिन ट्रेन की जो आवाज़ है, दहाड़, बहुत ज़ोर की आवाज़ है, वो उनकी आवाज़ को डुबो देती है, मतलब उसमें महिला की आवाज़ दब जाती है। कुछ सेकंड के बाद हम कुछ नहीं सुनते, सिर्फ हमें ट्रेन की आवाज़ ही सुनाई देती है। देन डाइंग अवे, और फिर वो आवाज़ धीमी होती चली जाती है। Phone at police headquarters ringing, police headquarter का फ़ोन बज रहा है। सर्जेंट डफी फ़ोन उठाता है। Police department, Duffy speaking, pause, police department Duffy speaking. तो वॉइस, आवाज़ बोलती है wrong number and hangs up, और फ़ोन कट जाता है। लूसली फ्लेचर की ये स्टोरी थी जो कंप्लीट हो जाती है। मतलब कि जो वो लग रहा था उनको, मिसेस स्टीवेंसन को, कि किसी दूसरी महिला के बारे में बात हो रही है, वो सारी बातें जो थी उनके खुद के मर्डर के बारे में थी, और वो जान गई उनके हस्बैंड ने ये सारा प्लान किया था, और फिर भी वो खुद को बचा नहीं पाई। एक मिस्टीरियस मर्डर मिस्ट्री थी ये स्टोरी थी। अगर आप इसको फिर से पढ़ेंगे तो सारी बात समझ में आ जाएगी। इजी है स्टोरी।